नमस्कार मैं हूँ काइनात खान आप देख रहे हैं सोशल टीवी खबरों के शुरुआत करने से पहले एक नजर आज की हेडलाइन्स पर नवगच्या के निरुद्दीन में नौ पलटने सी तीन बच्चों की हुई मौत मवेशी का चारा लेकर आ रहे थे सभी बच्चे मध्यपूरा से अफरित युवक की नरायनपूर में कोशी से मिली लाश पुलिस ने तीन आरोपियों को गिरफतार कर भेजा दे और पुलिस कर्वियों ने लिया संकल्प ना पीएंगे ना पीने देंगे शराब एसेसपी ने पुलिस लाइन में दिलाई शपर अब खबरे विस्तार से नवगच्या के बीपूर थाना छेतर के निरुद्दीन में नौफ पलटने से नदी में डूब कर तीन बच्चों की मौथ हो गई बताया जाता है कि नौफ पर सवार होकर सभी बच्चे मवेशी का चारा लेकर लोट रहे थे तभी नदी की तेजधार में नौफ पलट गई ग्रामीनों की मदब से अन्य बच्चों को बचा लिया गया है घटना के बाद परीजनों में कोहराम मचा हुआ है वहीं प्रशासन और पुलिस की टीम वहाँ पहुँच कर सभी बच्चों को पानी से निकाला गया लेकिन तब तक उनमें से तीन बच्चों की मौथ हो चुकी थी घायल दो बच्चों का इलाज नीजी क्लीनिक में चल रहा है जहां वे खत्रे से बाहर बताये जाते हैं सीएम नितिश कुमार ने क्राइसिस मेनेज्मेंट गरूप की बैठक के बाद सभी कॉलेज और तकनीकी शिक्चन संस्थान को खोलने करने नए लिया है विश्व विद्याले कॉलेश तकनीकी शिक्षन संस्थान सरकारी प्रशिक्षन संस्थान 11 एवं 12 तक के विद्याले 50% छात्रों की उपस्तिती के साथ खुलेंगे वही रेश्टरेंट एवं खाने की दुकान का संचालन 50% बैटने की छमता के साथ होगा सोंबार को नितिश कुमार ने ट्वीटर पर अनलॉक चार के बारे में जानकारी साजह करते हुए सहीयोग की अपील की है सोंबार को हुई एहम बैठक में CM नितिश कुमार समेथ राज़िस सरकार के कैई मंत्री और पदादिकारी शामिल हुए पदाधिकारियों के साथ विचार मिमर्ष करने के बाद अनलोक चार की नियम कानून को लागू करने का निर्ने लिया गया दुकाने शाम 7 बजे तक खुली रहेंगी अनलोक चार के दोरान भी रात में नाइट कर्फ्यू 9 बजे से लागू रहेगा बिहार में अनलोक चार की नए नियम कानून 7 जुलाई से लागू होंगे भवानिपूर नारायनपूर थाना छेतर के राइपूर गौव से 11 जून को अफरित मदेपूरा जिले के और राई निवासी संतोष की लाश नारायनपूर के कुसाहा में कोसी नदी के किनारे ब्रामत हुई है पुलिस ने संतोष के भाई मनीश कुमार के बयान पर भवानिपूर से तीन आरोपियों को गिरफतार कर जेल भेज दिया है भवानिपूर के विद्यानन शर्मा की बेटी की शाधी मध्यपूरा के और आई गौव में धर्मेंद्र शर्मा से हुई थी गौव में चर्चा है कि विद्यानन शर्मा ने लड़के वालों को बड़ी बेटी की जगा छोटी बेटी का फोटो दिखा कर शादी कराई थी शादी के बाद धर्मेंदर का दिल साली पर आ गया और दोनों महेश खुट में रहने लगे लड़की के पिता ने फिर से बेटी और दमात को खोच कर उसकी शादी बड़ी बेटी से करा दी इस 21 जून को धर्मेंदर दोबारा अपनी साली को लेकर फरार हो गया विद्यानन शर्मा को शक्ता कि उसकी बेटी को भगाने में धर्मेंदर के दोस्ट संतोष शर्मा का हाथ है विद्यानन शर्मा ने पुलिस को बताया कि संतोष का अफरण कर उसे अजीश शर्मा, सूधो ठाकूर, धोड़ा शर्मा की मदद से उसकी हत्या कर दी सोमवार को मध्य निशेत को लेकर सरकार की निर्देश पर पुलिस केंदर में सभी पुलिस कर्मियों को शराब नहीं पीनी की शपत दिलाई गई SSP निताशा गुरिया की मौजूदगी में शपत लेते हुए कर्मियों ने कहा कि आजीवन शराब का सेवन नहीं करेंगे और शराब बंदी कानून लागु कराने के लिए विधी सम्मध जो भी कारवाई अपेक्षी थे उसे करेंगे शपत ग्रहन कारिक्रम के बाद SSP निताशा गुरिया ने कहा कि शराब तसकर और पीने वालों पर कठोर कारवाई की जा रही है बॉर्डर पर सगन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है पुलिस कप्तान ने युवाओ से अपील की है कि बिहार को नशामुक्त बना कर बहतर समाज के निर्मान में सहायक बने शपत ग्रण कारिक्रम में सारजेंट मेजर केके शर्मा वक्केई अधिकारी पुलिस लाइन मैदान में उपस्ति थे 322 नव नियूत प्रक्षिक्ष्यों के द्वारा योगदान किया गया है और आज हम सभी ने ये जितने भी 322 नए सिपाई हैं इन सब को शपत दिलाई है कि ये स्वेम आजीवन शराब नहीं पियेंगे और साथ ही साथ अपने गाउं महले अपने परिवार जनों में भी बिहार सरकार के द्वारा जो शराब बंदी नियम लागू किया गया है उसका भी अनुपालन ये अपने सतर से कराएंगे और मेरी यही अपेक्षा है कि ये जो नए हमारे कर्मी गण हमारे साथ जोड़े हैं ये और भी हमारा ये जो अभियान चलाया गया है शराब बंदी को इसको और सशक्त और मस्बूत बनाएंगे भागलपूर में राजत कारिकरताओं ने कचेरी चौक के पास केक काट कर राष्टी जनता दल की रजत जैनती मनाई कारिकरम के अध्यक्षता करते हुए प्रदेश महासचीव डॉक्टर चक्रपानी हिमानशु ने कहा कि राजत के ही कारिकाल में समाज के वन्चित लोगों का सरवांगिंग विकास हुआ है उन्होंने कहा आज डीजल, पेट्रॉल, रसोई गैस, दाल और तेल के दाम में आग लगी है और महंगाई चरम पर है बिरोजगार युवाओ को रोजगार नहीं मिल रहा है और सरकारी संस्थानों का नीजी करण कर पुँझी पतियों के हातों में सौपाज जा रहा है अस्थापना दिवस पर कारीकरताओं का संकल्ब है कि केंद्र और राजजी सरकार की जन विरोधी नीती के खिलाफ हम सड़कों पर उतरेंगे मौके पर गौतम बनर जी, राहुल कशयव, सर्वर इमाम समेथ अन्य कारीकरता मौजूद थे जब नितीज जी के राजकाल 15 साल हो गया है, अगर एक गवं में इंद्रावास बनता है, तो दस पॉंस पीक अंचू जो 30,000 रुप्या देता है, उसका इंद्रावास बनता है सवचालाय में इनके कारकाल में घूस लिया जाता है, इनके कारकाल में ब्लोक में भरष्टाचार चरम सिमों पर है, लेकिन राश्टिय जनता अदल ने अपने कारकाल में समाज के बंचित लोगों को जिनको अधिकार नहीं मिलता था, जिनको बोलने नहीं दिया जाता था, जो अपने अधिकार के लिए तरस रहता था उनको अधिकार मिला सनहौला प्रखन के बोड़ा पाटगडी पंचायत में वाट संख्या बारा में बिना एनोसी लिए ही नीजी जमीन पर जलमिनार लगा दिया गया जमीन को लेकर जिला पंचायती राजपदादीकारी भागलपूर के टीम गठन कर जलनल योजना की जाज़ टीम ने किया इस संबन में बोड़ा गाउफ के सुमन कुमार सिंग ने आयुक्त से योजना में गड़बडी को लेकर शिकायत दर्श कराई है इस संबन में आयुक्त के निर्देश पर जिला पंचायती राजपदादीकारी त्रिलोकीनाज सिंग ने सनहौला के बीडियो चंद्रिका कुमारी कनिय भियंता वर्शा सौम्या के साथ अस्थल का निरिक्षंखिया उन्होंने बताया कि जल मिनार की निर्मान में सरकारी नियमों का पालन हुआ है या नहीं इसकी जाज कराई जा रही है वाट किर्यानवेन की सदस्य सुनैना कुमारी का कहना है कि वाट सदस्य सुलेखा देवी द्वारा जलमिनार का निर्मान नीजी जमीन पर कराया गया इस संबन में हुई बैठक की मुझे कोई चानकारी नहीं है वही बोड़ा पाठक डिप पंचायत के मुख्या जगत चौधरी ने बताया कि सुमन कुमार सिंग की शिकायत के बाद जाज टीम यहां की योजनाओ की जाज कर रही है लेकिन वाज सब्सक्राइब किया गया कि भाई सही जमीन है गाउवाले ने संदेश दिया कि नहीं यहीं पर बनना चाहिए पिना एनोसी लिए निजी जमीन में जो वोरिंग कराया गया था वाड नमबर बारा में उसी का मुख मुद्दा लेकर के पर्था मपिली प्रादिकार शाह आयुत भारपुर प्रमंडल भागरपूर के द्वारा जिना पंचायत राज प्रादिकारी भागरपूर को इस दिया जाए कि जितने भी रासी निकासे की गई है वो रासी जो है कि वापस करें ततारपूर थाना छेतर के रामसर चौक पर साइकल चोरी करते एक युवक को लोगों ने रंगे हाथ पकड़ कर उसकी धुनाई की और पुलिस को सौप दिया गिरफतार साइकल चोर सर्फराज आलम शाह मार्किट का है जो रामसर चौक पर एक सैलून के बाहर खड़ी साइकल लेकर भाग रहा था वहीं पिटाई के बाद सर्फराज ने अपनी सफाई में कहा कि मैं चोर नहीं बलके रंग का कारी करता हूँ और सैलून में बाल कटा ने आया था पुलिस युवक को गिरफतार कर उससे पूछ दाश कर रही है अपनी मांगो के समर्थन में सोमवार को नगर निगम के सफाई कर्मियों ने निगम परिसर में पहले विरोत प्रदर्शन किया और अनिश्चित कालिन हरताल पर चले गए उनकी मुख्य मांगों में पटना नगर निगम की तर्ज पर वेतन में बढ़ोतरी और सात्वा वेतन मान है सफाई मजदूर संग के सचीव रगुवीर हरी ने कहा कि हमें कभी भी समय पर वेतन नहीं दिया जाता है 30-40 सालों से कारिरत रहते हुए भी EPF का पैसा नहीं मिला है उन्होंने कहा जब तक हमारी मांगे पूरी नहीं हो जाती हरताल पर जारी रहेंगे उसको भुकतान करें और यहां घुसकोरी भरसाचार चरम पर है उसको बंद करें सिवाहत अलाव में 50,000 से 1,000,000 रुप्या लिया आता है उसको बंद करें और जो गलत काम कर्वचारी कर रहा है उसको दंडित करें उसको प्रिसान अतिये हटाया काम से भागलपूर के सिकंदरपूर में दिल्ली क्राइम प्रष्टाचार विरोध मोर्चा का सदस्य बताने वाले एक ठक को महले वालों ने पोल में बांद कर जम कर पिटाई की रागवेंद्र कुमार रजक दिल्ली क्राइम प्रष्टाचार विरोध मोर्चा का काड़ लेकर महिलाओ से बंधन बैंक के कागजात की जाच कर रहा था शक होने पर महले वालों ने युवक से पूश्टाश की तो उसकी पोल खुल गई युवक महिलाओ को डरा धमका कर फोटो भी खीच रहा था लोगों ने उसे पकड़ कर पहले पिटाई की और पुलिस को सौब दिया इसके पहले भी रागवेंद्र कई डिलरों से ठगी कर चुगा है पुलिस ठग को हिराजत में लेकर उससे पूश्टाश कर रही है शाकुन प्रखन के दराधी गाव में बिजली का करंट लगने से पचास वर्षी रामदेव पासवान की मौत हो गई वबहियार में घास काटने गया था तब ही वन नीचे गिरे तार की चपेट में आ गया और मौके पर ही उसकी मौत हो गई गुसाई परीजनों ने शव को सड़क पर रख कर प्रदर्शन किया गाव वाली इस घटना के लिए बिजली विभाग को जिमेदार ठहरा रहे है उनका कहना है कि कई दिनों से यहां तार गिरा था जिसे विभाग ने नहीं हटाया जिससे रामदेव की मौत हो गई रामदेव अपने परिवार का एक मात्र सहारा था और उसके दो छोटे बच्चे भी है थाना ध्यक्ष महासुइता सिन्हा ने कहा कि परीजनों की शिकायत मिलने पर मामले में यूडी केस दर्श किया जाएगा फिलाल खबरों में इतना ही अब मुझे दीजे जासत नमस्कार